Galaxy template for Blogger customization. देखिए, Blogger के ऊपर अगर हम वेबसाइट बनाते हैं, बेसिकली मैंने यहाँ पर एक वेबसाइट आपको दिखाया था, ये जो वेबसाइट मैंने बनाया था इसके ऊपर कुछ पोस्ट मैंने डाले थे। इसके ऊपर अगर हम क्लिक कर देते हैं पोस्ट कुछ इस तरीके से ओपन हो जाते हैं। यहाँ पे मैंने आपको दिन ब दिन सिखाया था वीडियो कैसे ऐड करना है, पोस्ट कैसे बनाना है, वेबसाइट कैसे बनाना है। ये जो प्लेलिस्ट आप लोग देख रहे हैं PC Grabber चैनल की A to Z website making, इस प्लेलिस्ट के ऊपर आपको सारे के सारे वो वीडियो दिखने के लिए मिल जाएंगे। 23 वीडियोस हैं। आप लोग अगर एक एक करके देखेंगे वीडियो, पूरी तरीके से फ्री में एक Blogger वेबसाइट बनाकर वहां से पैसे कमा सकते हैं। अब चलिए बात करते हैं, यहाँ पर हम Galaxy Template जो है बहुत ही पॉपुलर एक टेम्पलेट है, बहुत ही यूजर फ्रेंडली एक टेम्पलेट है, उसको हम कैसे यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। और ये बेसिकली पार्ट वन है, इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कैसे हम टेम्पलेट इंस्टॉल करेंगे, कहाँ आपको टेम्पलेट मिलेंगे, साथ ही साथ ये भी बताएंगे ऊपर की तरफ जितने भी कस्टमाइजेशन है, ये मेनू वगैरह, ये सारे के सारे चीज आप लोग कैसे कर पाओगे। जितना हो सकते हैं इस छोटे से वीडियो के अंदर वो डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। अब देखिए, गैलेक्सी जो टेम्पलेट है इसका कस्टमाइजेशन पूरा प्लेलिस्ट आपको यहाँ पे दिखने के लिए मिल जाएंगे। नया प्लेलिस्ट बनेगा जिसके अंदर आपको दिखने के लिए मिलेंगे Galaxy Template Customization करके सारे video A to Z customization के सारे वीडियो उस प्लेलिस्ट के ऊपर रहेंगे। इसी वजह से मैं आपको बोलूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर मैं अपने 8-9 साल के यूट्यूब और ब्लॉगिंग एक्सपीरियंस से जितना भी सीखा है एज इट इज आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले आपको जाना है अपने Blogger वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे आप लोग जो पोस्ट डाले हैं ना, इस पोस्ट रहने दें, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, छेड़खानी करने की जरूरत नहीं है। आप सिंपली चले जाइए थीम के ऊपर। अब जो टेम्पलेट है वो आपको कहां पर मिलेंगे वो मैं आपको पहले बता देता हूं। आपको जाना होगा गूगल के ऊपर एंड यहाँ पे आने के बाद आपको सर्च कर लेना है PC Grabber. जैसे गाइस आप लोग PC Grabber गूगल के ऊपर डालेंगे आपको नीचे की तरफ दिखने के लिए मिल जाएंगे PC Grabber डिजिटल सॉल्यूशंस करके। इस वेबसाइट के ऊपर आपको जाना है। जैसे गाइस इस वेबसाइट के ऊपर आप लोग विजिट कर जाते हैं, यहाँ पे आपको सारे के सारे जितने भी मैंने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर टेम्पलेट दे रखे हैं वो सारे के सारे यहाँ पे अपलोड करता रहता हूँ। आप लोग यहाँ पे गैलेक्सी करके सर्च कर लेना है। ये जो सर्च बॉक्स है इसके ऊपर क्लिक कर देना। फोन के ऊपर अगर आप खोलोगे तो आपको थोड़ा सा अलग दिखेंगे, लेकिन कंप्यूटर में आपको यहाँ पे गैलेक्सी सर्च कर लेना है एंड आपके सामने वो टेम्पलेट दिखने के लिए मिल जाएंगे। आप इजीली उसके अंदर जाके चेकआउट कर लेना। यहाँ पर जैसे ही जाओगे ऐसे चेक बटन दिखने के लिए मिलेंगे, इसके ऊपर क्लिक करके वो टेम्पलेट आप लोग इजीली अपने कंप्यूटर के अंदर ले सकते हैं। अब ये गई टेम्पलेट आपको कहाँ पर मिलेंगे, और अगर आप ढूंढ नहीं पा रहे हैं इस वीडियो में कमेंट कर देना, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा। अब चलिए यहाँ पर टेम्पलेट हमारे पास है, हम थीम के ऊपर जाते ही अगर आप पुराने टेम्पलेट जो है, आपके पुराने टेम्पलेट के ऊपर जो भी डिजाइन ऐसे आप ऐसे करके रखे थे वो अगर आप रखना चाहते हैं बाय डिफॉल्ट, अगर आप बाद में चाहते हैं आपके साइट पहले जैसा दिखे तो आप थीम के ऊपर ना पहले चले जाओ, यहाँ पे जाके इसको बैकअप ले लो। जैसे ही बैकअप के ऊपर क्लिक करोगे ये डाउनलोड हो जाएंगे एंड तुरंत आपको ऐसे डाउनलोड फोल्डर के ऊपर ये दिखने के लिए मिल जाएंगे। आप जैसे ही फोल्डर को ओपन करेंगे ना, यहाँ पर आपके थीम डाउनलोड हो जाएंगे। मतलब अभी जो वर्जन आपके थीम के ऊपर है वो डाउनलोड हो जाते हैं। अब ये गई पहली बात। अब दूसरी बात, आप टेम्पलेट कैसे अपलोड करोगे। यहाँ पे आप रिस्टोर के ऊपर क्लिक कर दो। अब जो गैलेक्सी वाला टेम्पलेट है अपलोड के ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस ओपन हो जाएंगे। आपके टेम्पलेट जहां पर है अब जैसे कि मेरा डाउनलोड फोल्डर के ऊपर है, आप नीचे की तरफ आ जाइए या फिर आपके फ़ोन के ऊपर जहाँ पर है या फिर आपके कंप्यूटर के ऊपर जहाँ पर है वो आपको एक बार ढूंढ लेना है। एंड जैसे गाइस आप लोग ढूंढ लेते हैं उसके बाद ना आप टेम्पलेट को ओपन कर लीजिए। जैसे कि इस टेम्पलेट ऐसे जैसे कि मेरे केस में यहाँ पर है पड़ा हुआ, तो हम इसको ये जो ओपन बटन है यहाँ पे क्लिक करके सिंपली ओपन कर लेंगे। जैसे गाइस हम टेम्पलेट को ओपन करते हैं यहाँ पर आपके सामने रिस्टोर थीम करके दिखाएंगे। अब थोड़ा सा वेट कर लीजिए, जैसे गाइस ये रिस्टोर हो जाते हैं उसके बाद रिस्टोर थीम दिखाएंगे। अब क्या करोगे, व्यू ब्लॉग के ऊपर क्लिक कर देना एंड आपके जो वेबसाइट है वो पूरी तरीके से चेंजेस दिखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आप गैलेक्सी को इस्तेमाल करेंगे कुछ ऐसे आपके साइट दिखने के लिए मिल जाएंगे। काफ़ी एक्टिव एंड काफ़ी यहाँ पर डिज़ाइन वाला ये टेम्पलेट है। इसके अंदर एडसेंस अप्रूवल काफ़ी आसानी से आपको मिल सकते हैं अगर आप पोस्ट के ऊपर अच्छे तरीके से ध्यान देंगे तो। पहले हमारा साइट कुछ ऐसा था, अब हमारा साइट दिखने पर कुछ ऐसा है। चलिए यहाँ पे सारे चीज़ हम लोग देखने वाले हैं, ये सारे चीज़ कैसे चेंजेस करेंगे, यहाँ पर सोशल आइकन वगैरह कैसे चेंज करेंगे। एंड यहाँ पर आपको एक थीम दिखने के लिए मिल जाते हैं। ये डार्क थीम आप लोग अगर चाहते हैं एनेबल कर सकते हैं इजीली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आपको अब करना क्या है, आप Blogger के सेटिंग्स के ऊपर जाइए, यहाँ पे लेआउट वाला एक सेक्शन रहेंगे, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे ना, अब ये जितने भी चीज़ है थीम ऑप्शन करके एडमिन पैनल करके ये जितने भी चीज़ रहेंगे इसके ऊपर छेड़खानी मत कीजिए, ये आपको काम आएंगे। अब उसके बाद आते हैं टॉप मेनू। टॉप मेनू का मतलब ये है आपको यहाँ पर टॉप में जितने भी मेनू दिख रहे हैं इस मेनू की बात किया जा रहा है। अब टॉप मेनू के ऊपर जैसे गाइस आप लोग क्लिक कर देते हैं ना, यहाँ पर अबाउट आस जो है बेसिकली ये देखिए अबाउट आस के ऊपर जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ ना, यहाँ पर कोई टेम्पलेट का अलग पेज ओपन हो रहा है। तो उस केस पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर अबाउट आस का पेज डालेंगे। वो डालने के लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे आपके जो ये Blogger वेबसाइट है इसको दोबारा राइट क्लिक करके ओपन न्यू टैब कर लीजिए। यहाँ पर आपके Blogger को दोबारा ओपन कर लीजिए। एंड जैसे गाइस आप अपने Blogger को यहाँ पे दोबारा ओपन कर लेते हैं, आप लेआउट के ऊपर जाइए, टॉप मेनू के ऊपर जाइए। यहाँ पे आने के बाद आप लोग क्या करोगे, आपके अबाउट अस के एक पेज आपके साइट के ऊपर होना चाहिए। जैसे कि मेरे केस में मैंने यहाँ पे सारे पेज बना रखे हैं। अबाउट अस का पेज कैसे बनाओगे वो जानने के लिए आप लोग क्या करोगे, सिंपली यूट्यूब के ऊपर चले जाना। यूट्यूब के ऊपर जाने के बाद आप लोग यहाँ पे सर्च कर लेना A B O U T about us page, उसके बाद डाल देना P C G R A B B E R, P C Grabber डाल के एंटर दबाओगे तो आपके सामने यहाँ पर how to make contact us, how to make about us, ये पेज, ये देखिए privacy policy page PC Grabber के यहाँ पर सारे वीडियो हमने बना रखे हैं। तो आप लोग ये PC Grabber का लोगो देखकर वीडियो देख लेना, आपको सारे के सारे चीज इजीली मिल जाएंगे। अब ये पेज बनाने के बाद आपको भी ऐसे दिखने के लिए मिल जाएंगे। आप लोग क्या करोगे, यहाँ पर अबाउट अस का जो लिंक है यहाँ पे क्लिक करके कॉपी लिंक कर लोगे। कॉपी लिंक करने के बाद आप लोग जाओगे फिर से लेआउट के ऊपर एंड यहाँ पे अबाउट आस वाला जो सेक्शन है यहाँ पे पेंसिल बटन के ऊपर क्लिक कर देना और ये जो लिंक है इसको डिलीट कर देना। लिंक डिलीट करने के बाद आपने जो कॉपी किया था वो लिंक यहाँ पे पेस्ट करके सेव कर देना। ऐसे करके कॉन्टैक्ट आस, प्राइवेसी पॉलिसी, ये सारे जो पेज है या फिर कोई और बनाना चाहते हैं, ऐड न्यू आइटम के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे जैसे कि मैंने क्लिक किया, डिस्क्लेमर अगर मैं डालना चाहता हूँ, देखिए यहाँ पर डिस्क्लेमर है नहीं, तो अगर मैं डिस्क्लेमर डालना चाहता हूँ तो डिस्क्लेमर पहले यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो लिंक वाला ऑप्शन है इसके ऊपर इसको हम डिलीट करेंगे एंड यहाँ पे डिस्क्लेमर को कॉपी कर लेंगे एंड यहाँ पे डिस्क्लेमर डाल के सेव कर देंगे। अब सेव करने के बाद यहाँ पे दोबारा सेव करना होगा। यहाँ पे जैसे मैंने सेव कर दिया उसके बाद मैं आपको एक मैजिक दिखाता हूँ। मैजिक तो नहीं, मतलब ये काम है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर देखिए डिस्क्लेमर है नहीं। अब एक बार हम क्या करेंगे, इसको रिफ्रेश करेंगे। जैसे कि इस यहाँ पर रिफ्रेश कर देते हैं ना, उसके बाद यहाँ पर देखिए डिस्क्लेमर आ चुका है। अब अबाउट अस के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर देखिए अबाउट अस, हमारा अबाउट अस ओपन हो रहा है। वैसे अगर मैं डिस्क्लेमर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए हमारा जो डिस्क्लेमर वाला पेज था वो ओपन इजीली हो रहा है। तो भाई इस तरीके से आप जो अपने मैंडेटरी पेजेस है वो आप यहाँ पे डाल दीजिए, जो पेज आपको रखना जरूरी है वो यहाँ पे डाल दीजिए मेनू मेनू करके। एंड उसके बाद आते हैं यहाँ पर सोशल आइकॉन। सोशल के आइकॉन के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे वैसे आपको एक सेटिंग दिखने के लिए मिल जाएंगे। सोशल आइकॉन का मतलब ये जो जितने भी आइकॉन है ये है। अगर यहाँ पर कोई सा भी आइकॉन के ऊपर आप लोग क्लिक करोगे तो इनके जो सोशल हैंडल्स है उसके ऊपर यहाँ पर देखिए सॉरी करके आ रहे हैं। तो आप अपने आइकॉन कैसे डालोगे, यहाँ पर जैसे कि सारे आइकॉन दिया हुआ है, अगर आप डिलीट करना चाहते हैं व्हाट्सएप, ट्विटर ये सारे डिलीट कर सकते हैं। वैसे भी अगर आप यहाँ पे यूट्यूब को यहाँ पे डालना चाहते हैं तो आपको मैं यूट्यूब करके दिखा देता हूँ, आप सारे के सारे आइकॉन कर लेना। यहाँ पर यूट्यूब रहना देना है एंड ये जो लिंक है इसको डिलीट कर देना है। और आपके चैनल का जो लिंक है, जैसे कि मेरा चैनल ये है, चैनल का हम लिंक को कॉपी कर लेंगे एंड कॉपी करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर साइट यूआरएल की जगह पे हमारे चैनल का यूआरएल डाल देंगे पूरी तरीके से। अब देखिए जैसे यहाँ पर चैनल का लिंक मैंने डाला है, सेव कर देंगे, दोबारा सेव कर देंगे। जैसे सेव कर देते हैं यहाँ पर आके एक बार रिफ्रेश कर लेंगे एंड रिफ्रेश करने के बाद एक बार हम यूट्यूब पे लोगो के ऊपर क्लिक करेंगे। अब देखिए हमारा चैनल ओपन हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे लिंकिंग कर सकते हैं ऊपर वाला हिस्सा पे। अब आइए भाई लोगो की बात करते हैं। लोगो की बात किया जाए, यहाँ पर ये जो लोगो है ना, आप लोग लेआउट के ऊपर चले जाना, ये जो मेन लोगो है, मेन लोगो के ऊपर आप लोग क्लिक कर देना। जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे क्लिक करोगे, अब ये जो इमेज है इसका अलग साइज रहते हैं, अलग एक यहाँ पे साइज आपको देकर लोगो बनाने पड़ते हैं। अब वो कैसे आप बनाओगे, इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो है। मैं अगर यहाँ पे लोगो बनाना दिखाना लग जाऊँ तो वीडियो आपको एक घंटे से भी लंबा हो जाएंगे। तो एक काम आप लोग करना, आप लोग Blogger B L O G G E R Blogger logo या फिर कुछ ऐसे डालना एंड उसके बाद PC Grabber डाल देना, PC Grabber बाद में डालना, ठीक है। मैंने इजी तरीके से आपको बताए हैं। अब देखिए यहाँ पर how to make logo for Blogger website, ये PC Grabber का वीडियो है। तो इसके ऊपर मैंने बताए हैं आप कैसे लोगो बना सकते हैं इजीली तरीके से, कैसे लोगो बना सकते हैं, ऐसे लोगो आप लोग कैसे बना सकते हैं। ये जो लोगो है ना, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लोगो हमारा बनाया हुआ पड़ा हुआ है, अपलोड इमेज फ्रॉम कंप्यूटर के ऊपर क्लिक करेंगे, चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, जहां पर हमारा फाइल है उसको हम लोग इजीली सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए बहुत सारा लोगो मैंने बना रखे हैं, तो यहाँ से कोई सा भी एक लोगो को हम अपलोड कर देंगे। जैसे कि ये वाला अगर हम अपलोड करना चाहते हैं, इसके ऊपर ओपन कर देंगे एंड ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको लोगो कुछ ऐसे दिखाएँगे, थोड़ा सा टाइम लग जाएँगे, आपको वेट कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर इमेज आपको आ जाएँगे कुछ इस तरीके से। अब लोगो जो यहाँ पर है ब्लैक होना चाहिए, लेकिन हमने यहाँ पे व्हाइट बनाया था, तो इसको चेंजेस करेंगे। हम ब्लैक वाला एक लोगो बनाया था उसको यहाँ पे अपलोड करेंगे। जैसे ही गाइस हम लोग अपलोड कर देते हैं ना, उसके बाद आप लोग देखना यहाँ पे चेंज हो जाएँगे। अब ऐसे आ चुका है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जैसा है वैसा ही रहने देंगे एंड यहाँ पर सेव बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे। सेव करने के बाद एक बार रिफ्रेश करेंगे यहाँ पे आके, एंड आप लोग अब देखोगे ये गैलेक्सी जो जगह है ना, ये पूरी तरीके से चेंज हो जाएँगे एंड यहाँ पे हमारा लोगो आ जाएँगे। अब देखो लोगो आ चुका है। अब ये जो सेक्शन है होम मेनू करके, ये जितने भी सेक्शन आ रहे हैं बहुत ही ईजी है गाइस। आप लोग मेन मेनू, मेन मेनू ये आपको ढूंढना है, मेन मेनू करके इसके ऊपर क्लिक कर देना। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद मैं आपको ध्यान से समझा देता हूँ, समझ लो। होम के ऊपर छेड़खानी करने की जरूरत नहीं है। अब ये जो मेगा मेनू है, मेगा मेनू के जगह पे ना आप लोग क्या करोगे, इसका नाम चेंज कर सकते हो। ये मेगा मेनू का नाम चेंज कर देना एंड यहाँ पे रिसेंट ये रहने देना। जब भी आप कोई पोस्ट पब्लिश करोगे वो ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट ऐसे दिखने के लिए मिल जाएँगे, ऐसे ही आपको दिखने के लिए मिल जाएँगे। तो ये मेगा मेनू आप लोग नाम यहाँ पे डाल सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर R E C E N T recent डाल रहा हूँ। रिसेंट मतलब रिसेंट जो पोस्ट होंगे वो डाल रहा हूँ, सेव कर रहा हूँ एंड दोबारा यहाँ पे सेव कर देता हूँ। अब एक बार रिफ्रेश करके आपको बता देता हूँ ताकि आपको पता चल जाए। देखिए रिसेंट आ चुका है। जैसे ही गाइस कोई रिसेंट के ऊपर क्लिक करेंगे उनको ना रिसेंट पोस्ट दिखने के लिए मिल जाएँगे। ये इस टेम्पलेट के एक खासियत है। अब भाई यहाँ पर सीन वैसा ही है, फीचर्स जो है यहाँ पर फीचर्स के ऊपर क्लिक करके आप लोग क्या करोगे, ये जो फीचर वाला एरिया है मेन मेनू के ऊपर चले जाओ एंड यहाँ पे आपको ढूंढना है फीचर्स करके। अब फीचर के नीचे जितने भी ये बन रहे हैं, ये जितने भी पेजेस बन रहे हैं ना, ये आपके ड्रॉप डाउन पेजेस है। अगर आपको नहीं चाहिए तो तुरंत यहाँ पे जाने के बाद ये फीचर को यहाँ से डिलीट कर सकते हो। वैसे भी जितना आप मेनू कम रखोगे उतना ही यूजर फ्रेंडली आपके साइट होगा, ठीक है। तो फीचर अपने हिसाब से आप लोग सेट कर लेना। और हाँ, एक चीज मैं आपको बताऊँगा, ये लेफ्ट स्लाइड बार जो है ये बेसिकली फीचर के अंदर, ये पोस्ट के अंदर, ये देखिए left slide bar, right slide bar कुछ ऐसे आ रहा है। तो ये जो क्रिएट हुआ है यहाँ पर पोस्ट शॉर्ट कोड्स के अंदर और एक ड्रॉप डाउन क्रिएट हुए, कैसे हुए वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर ध्यान देंगे तो आपके सामने ना फीचर करके रह जाएँगे। फीचर के अंदर यहाँ पर देखिए feature post, feature short code, उसके बाद यहाँ पर अंडर स्कोर दिया हुआ है। ये जो है अंडर स्कोर है, बेसिकली ये अंडर स्कोर दो बार यहाँ पे दिया हुआ है। दो बार का मतलब ये है पोस्ट के नीचे जाएँगे, पोस्ट के अंदर जाएँगे, ये जो है ये पोस्ट के अंदर जाएँगे। अब एक बार का मतलब ये है ये फीचर के अंदर जाएँगे, ये जो फीचर है इसके अंदर ये सारे आ गए हैं एक बार अंडरस्कोर देने से। अब इसके नीचे अगर दो बार दोगे तो एरर पेज के अंदर अगर मैं कोई यहाँ पर ड्रॉप डाउन बनाना चाहता हूँ तो क्या करूँगा, यहाँ पर देखिए एरर पेज हमें ढूंढना है, एरर पेज ये रहा। अब simply add a new item के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमें दो बार अंडरस्कोर देना है, दो बार अंडरस्कोर दे दिया, उसके बाद यहाँ पे डालना है, जैसे जी जी मैं डाल रहा हूँ, ठीक है, जी जी डाल के मैं सेव कर रहा हूँ। अब इसको ऊपर ले जाना है, ऊपर ऐसे ऐसे करके ऊपर थोड़ा सा दिक्कत है भाई, ऊपर ले जाना है, जिसके अंदर आप लोग देना चाहते हैं वहां पे आपको ले जाना है। यहाँ पर कॉन्टैक्ट आस, उसके ऊपर एरर पेज, यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर डाल दिया। अब सेव यहाँ पे जैसे ही गाइस करोगे ना आप लोग, सेव करने से पहले ये लिंक को आप लोग हटा के हैश लगा दो या फिर कोई भी और चीज लगा दो एंड उसके बाद यहाँ पे सेव कर दो। जैसे गाइस आप लोग सेव कर देते हैं, आप एक बार रिफ्रेश करेंगे और फीचर के अंदर जाएंगे, ये देखिए एरर पेज के अंदर जीजी आ चुका है। तो आप लोग समझ गए हैं कैसे यहाँ पे ड्रॉप डाउन बनाना है। ड्रॉप डाउन बनाना ईजी है, एक एक पोस्ट के ऊपर आप लिंकिंग कर सकते हो, लिंक लगा सकते हो कोई भी पर्टिकुलर पोस्ट का, कोई भी पर्टिकुलर पेजेस का। जैसे कि ऊपर मैंने आपको बताया था उसी तरीके से सेम तरीके से यहाँ पे जाने के बाद पेंसिल बटन पे क्लिक कीजिए। जैसे कि ये कॉन्टैक्ट आस है, यहाँ पर देखिए ये कॉन्टैक्ट आस एक रहेंगे, यहाँ पे कॉन्टैक्ट आस, इसके ऊपर अगर मैं क्लिक कर रहा हूँ कोई काम नहीं हो रहा है, आप लोग सुन रहे हो ना। तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट आस पेज का हमें लिंक कॉपी कर लेना है, इस लिंक को हम कॉपी करेंगे एंड कॉपी करने के बाद यहाँ पे कॉन्टैक्ट आस के जो यूआरएल है यहाँ पे डाल देंगे। अब सेव कर देंगे, दोबारा सेव कर देंगे, एक बार रिफ्रेश करेंगे एंड यहाँ पर रिफ्रेश करने के बाद ये फीचर के अंदर जो कॉन्टैक्ट आस है यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे गाइस क्लिक कर रहा हूँ यहाँ पर देखिए कॉन्टैक्ट आस पेज हमारा ओपन हो चुका है। ऐसे एक प्रोफेशनल कॉन्टैक्ट आस पेज बनाने के लिए आप सिंपली यूट्यूब के ऊपर जाना, यहाँ पे डाल देना contact us page, C O N T A C T, contact us, उसके बाद PC Grabber डाल देना। जैसे ही डाल के एंटर दबाओगे आपके सामने यहाँ पे दिखने के लिए मिल जाएंगे how to make contact us page PC Grabber के वीडियो है। आपको सारे के सारे वीडियो में बनाकर गाइड करता रहता हूँ गाइस, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाला, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला। तो यहाँ से यहाँ तक जितने भी डिजाइनिंग का काम था वो सारे के सारे मैंने आपको बता दिया। अगर कोई भी दिक्कत आते हैं मुझे कमेंट करने से मत हिचकिचाना, जरूर कमेंट करना, मैं आपको हेल्प करने की कोशिश करूंगा। और ये Galaxy Template अगर आप डिजाइन पूरी तरीके से कर लेंगे ना तो आपके साइट एकदम कमाल के लगने वाले हैं। और ये PC Grabber जो चैनल है ना गाइस, PC Grabber चैनल में यहाँ पर मैं अपने आठ नौ साल के यूट्यूब और ब्लॉगिंग एक्सपीरियंस को इकट्ठे करके जितना सीखा है एज इट इज़ वही चीज़ मैं आपको सिखाता हूँ, दिखाता हूँ। सचमुच भाई आपके लिए बहुत ही कमाल के एक चैनल है। यहाँ पर मैं बस आया व्यूज़ के चक्कर में वीडियो बना दिया, ऐसा बात बिल्कुल नहीं है। हर टॉपिक को कवर करने की मैं कोशिश करता हूँ, आपके जो प्रॉब्लम है वो मैं समझता हूँ, समझने की कोशिश करता हूँ। मेक श्योर गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट करना ताकि इन फ्यूचर ऐसे ही कमाल के वीडियो मैं आपको शेयर कर पाऊँ। और वैसे भी इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जितना हो सकते हैं मैं कोशिश करूंगा आपसे कॉन्टैक्ट करने की। और इस चैनल का प्लेलिस्ट आप लोग एक बार ज़रूर चेक करना, आपके लिए बहुत कमाल के होने वाले हैं। देखिए PC Grabber टीम कभी भी आपसे आपके personal information like OTP, mail address, bank details, phone number कुछ नहीं पूछते हैं। तो ऐसे चीज़ कभी भी हमारे वीडियो के कमेंट पे, ईमेल पे, हमारे वेबसाइट पे मत डाला कीजिए।